हेलो दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं tradingview के बारे में। कैसे आपको tradingview में अपना अकाउंट खोलना है, कैसे इसको यूज़ करना है। इसमें हम कुछ Basic Basic बेसिक्स सीखेंगे tradingview के। हम ज़्यादा डीपली इसको स्टडी नहीं करेंगे, हम बस इसमें कुछ इसके बेसिक्स सीखेंगे। बस ये video only for beginners के लिए है। यहाँ पे आप गूगल में tradingview type कर लीजिए। tradingview पे टाइप करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। उसके बाद आपको tradingview में क्लिक करना है। और अगर आपको ये ध्यान पूरा ढंग से सीखना है तो आपको ये पूरी video देखनी पड़ेगी। और ये video beginners के लिए, हम इसमें बेसिक्स सीखेंगे बस tradingview के। तो यहाँ पे गेट स्टार्ट में क्लिक करने के बाद गेट स्टार्ट में क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। इसमें प्रो के लिए fourteen point nine five dollar और प्रो प्लस प्रीमियम अलग अलग सब्सक्रिप्शन है, लेकिन हमको ये फ्री वाला लेना है, हमको कोई सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है। यहाँ पे अब हम अपना यहाँ पे लॉगिन करेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं कि हमारा लॉगिन हो चुका है। उसके बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। उसके बाद आपको चार्ट्स पे क्लिक करना है। चार्ट्स पे क्लिक करने के बाद आपके सामने चार्ट दिख जाएगा। ये हमको चार्ट दिख रहा है। ओपन होने के बाद आप देख रहे हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे सिंपली एक चार्ट लगा हुआ है, निफ्टी का निफ्टी का चार्ट लगा हुआ है। अब अभी ये fifteen minute time frame पे ये चार्ट ओपन है। तो अगर आपको इसका टाइम फ्रेम चेंज करना है तो आपको यहाँ पे जाके आपको जो भी टाइम फ्रेम यूज करना है, फाइव मिनट और forty five minutes, one hour या फिर डेली टाइम फ्रेम, जो भी आपको टाइम फ्रेम यूज करना है आप यहाँ पर से क्लिक कर सकते हैं। और सिंपली आपको अगर यहाँ पे अगर आप अपने कीपैड में फिफ्टीन टाइप करेंगे तो फिफ्टीन मिनट का टाइम चार्ट खुल जाएगा। अगर वन आवर लिखेंगे तो वन आवर का चार्ट खुल जाएगा। अगर आप यहाँ पे फोर आवर लिखेंगे तो फोर आवर का चार्ट खुल जाएगा। और वन डे जैसे आपको जो भी चार्ट जो जो भी टाइम फ्रेम का चार्ट देखना है आप वो वो टाइप करेंगे अपने कीपैड में तो उस टाइम फ्रेम का चार्ट खुल जाएगा। ये तो टाइम फ्रेम की बात होगी। अब अब आपको यहाँ पे कैंडल्स जो दिख रही हैं वहाँ पे कैंडल स्टिक पैटर्न अगर आपको चेंज करना है तो आपको यहाँ पे कैंडल्स पे क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पे अगर बार आपको चाहिए तो बार आप यूज कर सकते हैं, लाइन चाहिए लाइन यूज कर सकते हैं, हॉलो कैंडल चाहिए हॉलो कैंडल यूज कर सकते हैं। आपको जो भी चाहिए आप यहाँ से, रैंको चाहिए, हाइकनासी चाहिए, जो भी आपको चाहिए आप यहाँ से यूज कर सकते हैं। अलग अलग है। वैसे तो बिगिनर्स को कैंडल्स ही यूज करनी चाहिए। और उसके यहाँ पे है इंडिकेटर्स। इंडिकेटर्स पे आप क्लिक करेंगे तो आपको जो भी इंडिकेटर यूज करना है, जैसे कि आपको M A C D use करना है M A C D use करना है तो एम ए सी डी पे आप क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पे हमारा, रुको एक मिनट, हमारा यहाँ पे M A C D open हो चुका है। और जैसे आपको कुछ और एक बात, आप फ्री वाले tradingview में, बिना सब्सक्रिप्शन वाले tradingview में आप तीन से ज़्यादा इंडिकेटर नहीं लगा सकते, आपको बस तीन ही इंडिकेटर लगा सकते हैं आप। और जैसे आपको मूविंग एवरेज वाला इंडिकेटर लगाना है तो आप यहाँ पे simply moving moving average type करेंगे। एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज लगाना है या सिंपल मूविंग एवरेज लगाना है, जो भी आपको लगाना है उसमें क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपका मूविंग एवरेज लग गया है। जैसे कि नाइन नाइन डेज़ का मूविंग एवरेज है, आपको अगर फिफ्टी डेज़ का मूविंग एवरेज लगाना है तो आपको यहाँ पे सिंपली सेटिंग पे जाना है, लेंथ में आपको यहाँ पे फिफ्टी टाइप कर देना है, तो आपका ये फिफ्टी फिफ्टी डेज़ का मूविंग एवरेज लग गया। आपको जितने भी लगाना है, आपको टू हंड्रेड लगाना है तो आप यहाँ पे टू हंड्रेड टाइप करें और ओके कर दें, तो ये two hundred two hundred day का two hundred D M A का मूव इंडिकेटर लग चुका है। अब हम आते हैं इसमें सिंपली आपको जैसे कोई और दूसरी कंपनी का चार्ट देखना है, अभी तो हम निफ्टी का देख रहे हैं, जैसे आपको H D F C bank का चार्ट देखना है तो आपको सिंपली कीपैड पे H D F C bank type करना है, तो यहाँ पे H D F C bank का चार्ट आ चुका है। आपको अगर फ्यूचर्स देखने हैं एच डी एफ सी के तो फ्यूचर्स में क्लिक करें, एच डी एफ सी के फ्यूचर दिख जाएंगे आपको। हमको स्टॉक देखना है तो H D F C bank का हमको यहाँ पे चार्ट दिख जाएगा। अब सिंपली आपको आप जैसे I C I C I bank का चार्ट देखना है तो आई सी आई सी आई, अब अपने कीपैड पे I C I C I bank type करेंगे, यहाँ पे I C I C I bank में क्लिक कर देंगे तो I C I C I bank का चार्ट खुल जाएगा। ऐसे ही आप किसी किसी भी कंपनी का चार्ट देख सकते हैं। अब बात आती है वॉच लिस्ट की। अब जैसे हम वॉच लिस्ट ऐड कर रहे हैं तो यहाँ पे वॉच लिस्ट के बगल में एक ऐड का सिंबल है। यहाँ पे आप जो भी आपको अपनी वॉच लिस्ट बनानी है, जैसे आपको अपनी वॉच लिस्ट में रिलायंस रखना है तो सिंपली यहाँ पे रिलायंस रिलायंस टाइप करें और यहाँ से ऐड कर दें तो ये ऐड हो जाएगा। और जैसे आपको कोई भी, जैसे आपको एक्सिस बैंक अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करना है तो एक्सिस बैंक यहाँ पर टाइप करें और इसको वॉच लिस्ट में ऐड कर दें। और आपको जैसे कोई जो भी आप यहाँ पे वॉच लिस्ट में ऐड करना है उसका नाम आप यहाँ पे टाइप करें और वहाँ ऐड कर दें।
जैसे दीपक नाइट्रेट हमको ऐड करना है तो दीपक नाइट्रेट हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं। अब आपको अगर कोई भी ट्रेंड लाइन ड्रॉ करनी है, ट्रेंड लाइन ड्रॉ करनी है तो आप A L T plus T दबाएं और ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। कहीं से कहीं भी आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं A L T plus T के टी दबाने के बाद। ये शॉर्टकट की है ट्रेंड लाइन की। अगर आपको शॉर्टकट की इस्तेमाल नहीं करनी है तो आप सिंपली आप यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे आप ट्रेंड लाइन, एरो, रे, जो भी आपको एक्सटेंडेड लाइन, हॉरिजेंटल लाइन, यहाँ पे हॉरिजेंटल लाइन के लिए A L T plus H shortcut की है, वर्टिकल लाइन, क्रॉस लाइन, जो भी आपको यूज करना है आप यहाँ से कर सकते हैं। और जैसे आपको इसमें फिबोनाची रिट्रेसमेंट चेक करना है तो आपको simply A L T plus F shortcut की दबानी है। उसके बाद जहाँ से जहाँ तक का आपको फिबोनाची रिट्रेसमेंट चेक करना है वहाँ से आप यूँ एक चेक कर सकते हैं। जैसे कि ये डिक्सन टेक्नोलॉजीज़ का चार्ट है डेली टाइम फ्रेम पे, तो आप ऐसे चेक कर सकते हैं। और आपको इस ये तो फिबोनाची रिट्रेसमेंट की बात होगी। और अगर आपको इसमें अपना रिस्क रिवॉर्ड रेशियो चेक करना है तो आप सिंपली यहाँ पे क्लिक करके लॉन्ग पोजीशन का आपको रिस्क रिवॉर्ड रेशियो चेक करना है तो लॉन्ग पोजीशन में क्लिक करें और यहाँ से आपको जितना भी आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है, जैसे आपका यहाँ पे स्टॉप लॉस है और टारगेट यहाँ है तो तो आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो ये हो गया है simply one raise to three. और जैसे शॉर्ट पोजीशन का आपको रिस्क रिवॉर्ड रेशियो चेक करना है तो आप यहाँ पे क्लिक करके शॉर्ट पोजीशन में क्लिक कर सकते हैं और यूँ अपना रिस्क रिवॉर्ड देख सकते हैं कितना आपका रिस्क है और कितना आपका रिवॉर्ड है। और यहाँ पे आप जो ये स्केल दिया है, स्केल में क्लिक करके आप मेजर कर सकते हैं कि आपके किसी भी यहाँ से कि, कोई भी एरिया में इसने कितना रिटर्न दिया है। तो हम यहाँ पर से यहाँ पर तक का अगर डिक्शन का देखें तो लगभग eighteen bars eighteen bars twenty seven days के अंदर इसने फोर्टी सिक्स परसेंट का रिटर्न दिया है। तो ऐसे आप किसी का भी देख सकते हैं। आज की इस video में इतना ही। और आपको जिस भी टॉपिक पे और वीडियो चाहिए या इसमें कोई डीप tradingview में ज़्यादा डीप वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो आगे भी ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.